पापों को हरने वाली गौ। जलाधिनाथ वरुण के पुत्र, पुष्कर द्वीप के स्वामी, सर्व शास्त्रों के ज्ञाता पुष्कर भगवान परशुराम के पूछने पर इस विद्या का उपदेश करते हुए कहते हैं कि अब मैं GOMATI VIDYA का वर्णन कर रहा हूँ, जो समस्त पापों का समूल उन्मूलन करने वाली है। इसे आप पूर्णतया एकाग्रचित्त होकर सुनिए। गौएँ नित्य सुरभि रूपिणी गौ की प्रथम उत्पादिका माता एवं कल्याणमय पुण्यमय सुंदर श्रेष्ठ गंध वाली है। वह गुग्गल के समान गंध से संयुक्त है। गायों पर ही समस्त प्राणियों का समुदाय प्रतिष्ठित है। वह सभी प्रकार के धर्म परम कल्याण अर्थात धर्म, अर्थ, काम एवं मोक्ष को भी संपादित है। गायें समस्त उत्कृष्ट अन्नों के उत्पादन की मूलभूता शक्ति है और वह भी सभी देवताओं के भक्ष्यभूत हविष्यान्न और पुरोडाश आदि की भी सर्वोत्कृष्ट मूल उत्पादिका शक्ति है। ये सभी प्राणियों को दर्शन, स्पर्श आदि के द्वारा सर्वदा शुद्ध, निर्मल एवं निष्पाप कर देती है। वह दुग्ध, दधि तथा घृत आदि अमृतमय पदार्थों का श्रण उत्पादन का भार वहन करते समर्थ होते हैं। साथ ही वेद मंत्रों से पवित्रकृत हविष्यों के द्वारा स्वर्ग में स्थित देवताओं तक को ये ही परितृप्त करती है। ऋषि मुनियों के यहाँ भी यज्ञों एवं पवित्र अग्निहोत्र आदि कार्यों में हवनीय द्रव्यों के लिए गौ के ही घृत, दुग्ध आदि द्रव्यों का प्रयोग होता रहा है। अतः वह गायों का विशेष श्रद्धा भक्ति से पालन करते रहे हैं। जहाँ तक कोई भी शरणदाता नहीं मिलता है, वहाँ विश्व के समस्त प्राणियों के लिए गायें ही सर्वोत्तम शरण प्रदात्री बन जाती हैं। पवित्र वस्तुओं में गायें ही सर्वाधिक पवित्र हैं तथा सभी प्रकार के समस्त मंगल का ज्ञात पदार्थों की कारण भूता है। गाय स्वर्ग प्राप्त करने की प्रत्यक्ष मार्गभूता सोपान है और वह निश्चित रूप से तथा सदा से ही समस्त धन समृद्धियों को मूलभूत सनातन कारण कारण रही है। लक्ष्मी को अपने शरीर में स्थान देने वाली गौ को नमस्कार। सुरभि के का कुल को में उत्पन्न शुद्ध, सरल एवं सुगंधि युक्त गौ को नमस्कार। परम पुत्री गौ को नमस्कार। अंतर भाव से सर्वदा पवित्र एवं सुदूर तक समस्त वातावरण को शुद्ध एवं पवित्र करने वाली गौ को बार बार नमस्कार। वास्तव में गौ और ब्राह्मण दोनों एक कुल के ही प्राणी हैं। दोनों में विशुद्ध तत्व विद्यमान रहता है। ब्राह्मणों में वेद मंत्रों की स्थिति है तो गौ में यज्ञ के साधनभूत हविष्य की। इन दोनों के द्वारा ही यज्ञ संपन्न होकर विष्णु और देवताओं से लेकर समस्त चराचर प्राणियों का अप्यायन होता है। यह सारा विश्व शुद्ध सत्व से परिपूर्ण देवता, ब्राह्मण, गायें, साधु, संत, महात्मा तथा पतिव्रता, सती, साध्वी, सदाचारिणी नारियों के पुण्यों के आधार पर ही टिका हुआ है। ये ही धार्मिक प्राणी संपूर्ण विश्व को सदा धारण करते हैं, अतः ये सदा पूजनीय एवं वंदनीय है। जिस जल राशि में प्यासी गायें जल पीकर अपनी तृप्त तृष्णा शांत करती हैं और जहाँ जहाँ जिस मार्ग से वह जल राशि को लांघती हुई नदी आदि को पार करती हैं, वहाँ वहाँ गंगा, यमुना, सिंधु, सरस्वती और नदियों का तीर्थ निश्चित रूप से विद्यमान रहते हैं। गौ रूपी तीर्थ में गंगा आदि सभी नदियाँ तथा तीर्थ निवास करते हैं और गौ के रज कण में सभी प्रकार की निरंतर वृद्धि होने वाली धर्म राशि एवं पुष्टि का निवास रहता है। गायों के गोबर में साक्षात भगवती लक्ष्मी निरंतर निवास करती है और इन्हें प्रणाम करने में चतुष्याद धर्म संपन्न हो जाता है। अतः बुद्धिमान एवं कल्याणकामी पुरुषों को गायों को निरंतर प्रणाम करना चाहिए। सभी प्रकार के व्रतों की और पुराणों की जानकारी वीडियो देखने के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब करें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और लाइक करें तो जो और लोगों को भी इसका लाभ मिले।